नमस्कार दोस्तों, the exam hacker channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग पिछले वीडियो में क्लाइमेटिक रीजन का बेसिक जो कॉन्सेप्ट होता है वो हम लोग डिस्कस किए थे और इंडिया में कोई स्पेसिफिक टाइप की क्लाइमेटिक रीजन के डिमार्केशन का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। अलग-अलग जो जियोग्राफर हैं वो अपने हिसाब से इंडिया की जो क्लाइमेट है उसको डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन में डिवाइड किया गया है। तो उसी को ध्यान में रखते हुए दोस्तों यहाँ पे हम लोग कोपेन की जो क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन है इंडिया की, उसको यहाँ पे आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों कोपेन ने डायरेक्टली इंडिया के क्लाइमेट को क्लासीफाई करने के लिए कोई अलग से कॉन्सेप्ट नहीं दिया है। उन्होंने वर्ल्ड क्लाइमेट को क्लासीफाई करने के लिए कॉन्सेप्ट जो दिया था उसी को यूज करके इंडियन की जो क्लाइमेट है उसको क्लासीफाई किया गया है और इंडिया में डिफरेंट क्लाइमेटिक जोन बनाए गए हैं। तो कोपेन की क्लासिफिकेशन के हिसाब से आप देखोगे तो इंडिया में नाइन क्लाइमेटिक जोन बनाए गए हैं जो आगे आने वाले स्लाइड में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों कोपेन ने सबसे स्टार्टिंग में 1918 में वर्ल्ड क्लाइमेट को क्लासीफाई किया गया था, लेकिन बाद में अपने ही कॉन्सेप्ट को उन्होंने रेक्टिफाई किया और उन्नीस सौ तिरपन में फिर से उन्होंने वर्ल्ड क्लाइमेट को क्लासीफाई करने के लिए अलग से कॉन्सेप्ट, अलग से नहीं उसी को रेक्टिफाई करके कॉन्सेप्ट दिए थे। तो दोनों कॉन्सेप्ट 1918 1953 की जो क्लासिफिकेशन है, यानी जो उन्होंने कॉन्सेप्ट डिराइव किया है, उसी की बेसिस पे यहाँ पे हम लोग इंडिया की क्लाइमेट की क्लासीफाई करने की कोशिश करेंगे इस वीडियो में जो हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, तो दोस्तों जैसा कि आपको पता होगा कि क्लाइमेट के तीन मेजर वेरिएबल होते हैं, तो कोपेन ने तीनों वेरिएबल का यूज किया है। जैसे क्लाइमेट को डिफाइन करने के लिए टेम्परेचर एक वेरिएबल होता है, रेनफॉल वेरिएबल होता है या प्रेसिपिटेशन वेरिएबल होता है, इसके अलावा वेजिटेशन वेरिएबल होता है, जो वेजिटेशन जनरली टेम्परेचर और रेनफॉल से ही डिराइव होता है। तो तीनों वेरिएबल को कोपेन ने यूज किया है क्लाइमेट को क्लासीफाई करने के लिए। ठीक है, तीनों वेरिएबल को इन्होंने, आप बोल सकते हो इंडिया के क्लाइमेट के लिए क्लासीफाई करना है तो बोल सकते हो दो स्टेप में इंडिया की क्लाइमेट को क्लासीफाई किया जा सकता है इन तीन वेरिएबल को यूज करके। फर्स्ट वेरिएबल में इन्होंने टेम्परेचर, यहाँ आप देखो दो स्टेप हम लोग यूज करेंगे इंडिया की क्लाइमेट को क्लासीफाई करने के लिए जो कोपेन की कॉन्सेप्ट है उसके हिसाब से। तो फर्स्ट स्टेप में दोस्तों इन्होंने टेम्परेचर वेरिएबल को मेन माना। फर्स्ट स्टेप में टेम्परेचर वेरिएबल को मेन मान के जो माइक्रो लेवल की जो डिमार्केशन होती है क्लाइमेट को, माइक्रो लेवल की जो डिमार्केशन होती है क्लाइमेट को, उसमें टेम्परेचर को मेन वेरिएबल माना और टेम्परेचर के बेसिस पे इन्होंने पांच क्लाइमेटिक रीजन में डिवाइड किया इंडिया का। तो पहला देखो ए, ए वेरिएबल इन्होंने एक अल्फ़ाबेट यूज किया ए, इसका मतलब है ट्रॉपिकल क्लाइमेट। अब ट्रॉपिकल क्लाइमेट कहाँ पे होती है? ट्रॉपिकल क्लाइमेट दोस्तों ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच का जो एरिया है वो हमारा ट्रॉपिकल क्लाइमेट होती है। तो इंडिया में आप देखोगे ट्रॉप ट्रॉपिक ऑफ कैंसर तो जनरली मिड में यानी मिडिल से डिवाइड करता है इंडिया को। तो जो सदर्न इंडिया है वो हमारा ट्रॉपिकल क्लाइमेट में आता है, हम लोग आगे देखेंगे। तो हमारा ए क्या है यहाँ पे, ट्रॉपिकल क्लाइमेट, ये टेम्परेचर के बेसिस पे डिवाइड किया है। बी यहाँ पे दोस्तों ड्राई क्लाइमेट या ड्राई रीजन। ड्राई रीजन का मतलब है यहाँ पे कि जो प्रेसिपिटेशन होता है वो बहुत कम होता है एज कंपेयर टू इवेपोरेशन। तो इवेपोरेशन ज़्यादा होगा, प्रेसिपिटेशन कम होगा, वहाँ पे हमारा ड्राई क्लाइमेट होगा। और जहाँ पे डिजर्ट लाइक क्लाइमेट होगा उसके लिए बी यहाँ पे अल्फ़ाबेट यूज किया कोपेन के द्वारा। फिर देखो सी, सी यहाँ पे sub tropical climate. Sub tropical climate का मतलब यहाँ पे कि जो टेम्परेट जो क्लाइमेट होती है और ट्रॉपिकल क्लाइमेट होती है उसके बीच का जो ट्रांजिशन जोन होता है वो हमारा सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट होता है। ना ही यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, ना ही यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, यहाँ पे वार्म क्लाइमेट होता है। तो वार्म क्लाइमेट या सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट, ये दोस्तों इंडिया में आपको देखने का नॉर्दर्न जो प्लेन है वहाँ पे सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट देखने को मिलेगा, तो उसके लिए सी वेरिएबल यूज किया, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे माइक्रो लेवल की हम लोग क्लाइमेटिक रीजन की डिलिमिनेशन कर रहे हैं, ठीक है। फिर देखो डी, डी का मतलब है यहाँ पे दोस्तों कंटिनेंटल क्लाइमेट। कंटिनेंटल क्लाइमेट का मतलब है कि ऐसा एरिया जो ओशियन के इन्फ्लुएंसेस से बहुत ही दूर है, ठीक है, बहुत ही इंटीरियर में है, तो वहाँ पे विंटर बहुत ही हार्श होंगे, लेकिन समर वहाँ पे माइल्ड होगा, ठीक है। तो थ्रू आउट ईयर यहाँ पे ठंडी नहीं होगी, यहाँ पे समर माइल्ड रहेगा, लेकिन विंटर बहुत ही हार्श होंगे, तो उसको बोलेंगे डी कंटिनेंटल क्लाइमेट। ये दोस्तों आपको अरुणाचल प्रदेश में ये देखने को मिलेगा, वहाँ पे विंटर बहुत ही हार्श होती है, लेकिन समर वहाँ पे माइल्ड होता है, ठीक है। तो इंडिया में आपको डी कंटिनेंटल टाइप अरुणाचल प्रदेश में देखने को मिलेंगे। फिर दोस्तों ई, ई यहाँ पे देखो कोल्ड क्लाइमेट, ठीक है। तो ई यहाँ पे कोल्ड क्लाइमेट है। कोल्ड क्लाइमेट का मतलब है थ्रू आउट ईयर, यानी बारह महीने यहाँ पे ठंडी बहुत ज़्यादा होती है, तो उसको बोलेंगे ई टाइप की क्लाइमेट। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप में हम लोग माइक्रो लेवल की जो डिलिमिनेशन किए कोपेन के द्वारा वो हम लोग देख लिए। अब देखो माइक्रो लेवल की आप डिलिमिनेशन आप देख सकते हो, एक मिनट, हाँ, तो यहाँ पे आप इंडिया को कैसे डिराइव कर सकते हो। देखो इंडिया में क्या है कि जो ट्रॉपिकल टाइप के क्लाइमेट जो मिलता है आपको, ये ट्रॉपिकल टाइप के क्लाइमेट मिलेंगे यहाँ पे ए तक, ठीक है, ये हमारा ए हो जाएगा। इधर आपको माइल्ड विंटर मिलेंगे, सॉरी सब ट्रॉपिकल टाइप के क्लाइमेट जो मिलेंगे, ये हमारा बी हो जाएगा दोस्तों, सॉरी ये हमारा सी हो जाएगा। बी देखो डिजर्ट टाइप के क्लाइमेट हमको बी यहाँ पे मिलते हैं, तो ये हमारा बी यहाँ पे हो जाएगा, ये हमारा सी रहेगा, ये बी रहेगा। और यहाँ पे आप देखो रेड साइड जोन पाया जाता है, यहाँ पर भी हमारा बी रहेगा, डिजर्ट टाइप की क्लाइमेट पाई जाती है, यहाँ पे इवेपोरेशन ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू प्रेसिपिटेशन, तो हमारे बी यहाँ पे मिलेंगे। और देखो डी, डी हमारा यहाँ पे मिलेगा, कंटिनेंटल टाइप की जो क्लाइमेट होती है अरुणाचल प्रदेश में, तो डी हमारा यहाँ पे हो जाएगा। और थ्रू आउट ईयर क्या होती है यहाँ पे आ, बहुत ज़्यादा ठंडी होती है, जम्मू कश्मीर और उत्तराखंड हिमाचल प्रदेश वाले एरिया जो होंगे वो हमारा ई हो जाएगा। तो फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे माइक्रो लेवल की जो डिमार्केशन है क्लाइमेटिक रीजन का वो हम लोग देख लिए। फिर से एक बार देख लेते हैं। देखो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के सदर्न साइड में ट्रॉपिकल क्लाइमेट होंगे तो हमारा यहाँ पे ए हो जाएगा, ठीक है, ए इधर सदर्न इंडिया में। और देखो बी हमारा यहाँ पे डिजर्ट वाला जो क्लाइमेट है वो हमारा बी हो जाएगा। इसके अलावा यहाँ पे रेन शैडो जोन जो होते हैं वेस्टर्न घाट में वो भी हमारा बी टाइप के क्लाइमेट हो जाएगा। फिर देखो सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट यहाँ पे ये पूरा जो रहेगा ये हमारा सी हो जाएगा सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट। और कंटिनेंटल क्लाइमेट जो है अरुणाचल प्रदेश में ये हमारा डी कैटेगरी हो जाएगा। और ई कैटेगरी यहाँ पे हमारा जाएगा थ्रू आउट ईयर हमारा क्या है, आ, यहाँ पे ठंडी होती है थ्रू आउट ईयर, वो हमारा ई हो जाएगा। तो फर्स्ट स्टेप में यहाँ पे क्लाइम कोपेन द्वारा इस तरह से क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन किया गया है इंडिया का। लेकिन दोस्तों ये बहुत ही जनरलाइज है, तो सेकेंड स्टेप में इन्होंने बहुत ज़्यादा माइक्रो लेवल का एनालिसिस करके उन्होंने जो अलग अदर जो वेरिएबल्स हैं जैसे रेनफॉल और वेजिटेशन और इसके अलावा टेम्परेचर के भी जो माइनर डिटेल्स हैं उसको भी इंक्लूड किया सेकेंड स्टेप में। तो सेकेंड स्टेप में जो कोपेन द्वारा क्लासिफिकेशन की गई थी, जैसे यहाँ पे अल्फ़ाबेट यूज किया गया स्मॉल में एफ, इसका मतलब है no dry month. No dry month का मतलब है कि थ्रू आउट ईयर यहाँ पे बारिश होगी तो उसको एफ यूज किया जाएगा। फिर देखो एस, स्मॉल एस का मतलब है ड्राई समर, समर ड्राई रहेंगे और विंटर में हो सकता है यहाँ पे वेट हो सकता है लेकिन समर में बारिश नहीं होते हैं। डब्ल्यू का मतलब है ड्राई विंटर, विंटर में बारिश नहीं होंगे। और स्मॉल ए का मतलब, स्मॉल ए का मतलब है देखो 12 मंथ यानी पूरे साल में 12 मंथ होते हैं, तो किसी एक मंथ वार्मेस्ट जो मंथ होंगे उसकी टेम्परेचर 22 डिग्री से ज़्यादा सेंटीग्रेड की होगी तो हमारा वहाँ पे ए अल्फ़ाबेट वहाँ पे यूज करेंगे। इसको हम लोग देखेंगे एक साथ। फिर देखो बी अल्फ़ाबेट उन्होंने यूज किया कि वार्मेस्ट जो फोर मंथ है, 12 में से चार मंथ जो वार्मेस्ट होंगे उसके यदि एवरेज टेम्परेचर 10 डिग्री सेंटीग्रेड से ज़्यादा होगी तो उसके लिए बी यहाँ पे टेम्परेचर बी अल्फ़ाबेट यूज करेंगे। सी अल्फ़ाबेट कोपेन ने तभी यूज किया जब वार्मेस्ट थ्री मंथ, बारह में से तीन महीने वार्मेस्ट जो होंगे, जो गर्मी वाले होंगे, उसका एवरेज टेम्परेचर 10 डिग्री से ज़्यादा होंगे तो वहाँ पे सी अल्फ़ाबेट यूज करते क्लाइमेट कोपेन ने यूज किया है। फिर देखो जी यहाँ पे एक नया टर्म जो वर्ल्ड क्लाइमेट में आपको अल्फ़ाबेट में नहीं मिलेंगे, वर्ल्ड क्लाइमेट की जो क्लासिफिकेशन है वहाँ पे आपको नहीं मिलेंगे। जी यहाँ पे है दोस्तों गंगेटिक जो प्लेन है उसके लिए जी यहाँ पे अल्फ़ाबेट यूज किया सेकेंड स्टेप में। इसके अलावा दोस्तों अलग और भी हैं हाँ, और भी अल्फ़ाबेट को यूज किया इन्होंने, जैसे एम, एम का मतलब है रेन। यहाँ पे देखो वेजिटेशन की कॉन्सेप्ट को इन्होंने इंक्लूड करने के लिए एम यूज किया। एम का मतलब है रेन फॉरेस्ट वेजिटेशन मिलेंगे डिस्पाइट ऑफ ड्राई मंथ, यानी कि जनरली रेन फॉरेस्ट आपको इक्वेटोरियल क्लाइमेट में मिलते हैं, लेकिन इंडिया में भी रेन फॉरेस्ट मिलते हैं, लेकिन कुछ मंथ, एक आध दो मंथ या पंद्रह बीस दिन का वहाँ पर ड्राई सीजन होता है, फिर भी वहाँ पर रेन फॉरेस्ट मिलते हैं, तो उसके लिए अलग अल्फ़ाबेट यूज किया है एम, तो इसको भी ध्यान रखना। अब कैपिटल डब्ल्यू का मतलब है एरिड या डिजर्ट क्लाइमेट यदि होंगे वहाँ पे कैपिटल डब्ल्यू यूज करेंगे। और सेमी एरिड क्लाइमेट यानी डिजर्ट क्लाइमेट के सराउंडिंग रीजन में जो सेमी एरिड होते हैं, कंप्लीटली डिजर्ट नहीं होते हैं, उसके लिए कैपिटल एस का यूज किया है। अब डिजर्ट में भी हॉट होते हैं और कोल्ड डिजर्ट होते हैं, तो हॉट डिजर्ट के लिए एच अल्फ़ाबेट यूज किया है और कोल्ड डिजर्ट के लिए यहाँ पे के अल्फ़ाबेट का यूज किया है, और टुंड्रा क्लाइमेट के लिए टी अल्फ़ाबेट का यूज हुआ है। तो ये सारे अल्फ़ाबेट उन्होंने यूज किया है क्लाइमेट को क्लासीफाई करने के लिए। अब देखो सेकेंड स्टेप में हम लोग देख लिए अलग अलग जो रेनफॉल, टेम्परेचर और वेजिटेशन की जो वेरिएबल्स है उसको इंक्लूड करके माइक्रो लेवल की जो डिमार्केशन है क्लाइमेट रीजन की उस उसको हम लोग देख लेते हैं। तो फर्स्ट स्टेप सेकेंड स्टेप दोनों को आप इंक्लूड करोगे दोस्तों तो इंडिया में देखो नाइन टाइप के क्लाइमेटिक रीजन यहाँ पे पाए जाते हैं, तो इसको हम लोग देख लेते हैं। जैसे हम लोग देखे थे कि ये आ, ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के सदर्न पोर्ट पोर्शन में जो आता है वहाँ पे ट्रॉपिकल क्लाइमेट पाया जाता है। तो ट्रॉपिकल क्लाइमेट में भी बहुत सारे वेरिएशन होते हैं। जैसे यहाँ पे देखो वेस्टर्न घाट में रेन फॉरेस्ट पाया जाता है, यहाँ पे वेजिटेशन जो वेरिएबल है उसको यूज किया गया, तो रेन फॉरेस्ट पाया जाता है, उसके लिए एम का यूज किया था। तो सबसे पहले माइक्रो लेवल पे तो ट्रॉपिकल क्लाइमेट पाया जाता है, ट्रॉपिकल क्लाइमेट का मतलब ए, और यहाँ पे रेन फॉरेस्ट पाया जाता है, इसका मतलब एम यूज किया है। डब्ल्यू का मतलब यहाँ पे विंटर यहाँ पे ड्राई होती है बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए, तो ए एम डब्ल्यू हमारा वेस्टर्न घाट की कैरेक्टरिस्टिक हो गया। जैसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि वेस्टर्न घाट की क्लाइमेटिक रीजन की कैरेक्टरिस्टिक बताओ एज पर कोपेन क्लासिफिकेशन, तो यहाँ पे सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, सॉरी ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, उसके लिए ए यूज किया गया है। फिर यहाँ पे रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं despite of not having equatorial climate, तो इसके लिए एम यूज किया जाता है। डब्ल्यू यहाँ पे विंटर ड्राई है, तो ए एम डब्ल्यू हमारा कैरेक्टरिस्टिक हो जाएगा वेस्टर्न घाट का, ठीक है। फिर देखो यहाँ पे तमिलनाडु वाली कोस्ट है दोस्तों, यहाँ पे जो विंटर मानसून होते हैं उससे बारिश होती है, तो यहाँ पे समर ड्राई होता है लेकिन विंटर वेट होता है। समर ड्राई के लिए हम क्या यूज करते हैं, एस, स्मॉल एस यूज करते हैं। तो ट्रॉपिकल क्लाइमेट तो है ही, उसके साथ समर ड्राई है, इसलिए एस यहाँ पे ए एस यूज कर रहे हैं तमिलनाडु वाले कोस्ट पे।
अब देखो इसके अलावा वेस्टर्न घाट का यहाँ पे रेड शैडो जोन है, यहाँ पे आ, सम, किसी भी यानी रिट्रीटिंग मानसून या एडवांसिंग मानसून में भी बारिश नहीं होती है, तो यहाँ पे डिजर्ट टाइप के क्लाइमेट पाई जाती है। तो देखो डिजर्ट के लिए हम लोग क्या यूज करते हैं, कैपिटल बी। कैपिटल बी का मतलब यहाँ पे इवेपोरेशन ज़्यादा होंगे एज कंपेयर टू प्रेसिपिटेशन, तो बी यहाँ यूज हो गया। और यहाँ पे सेमी एरिड टाइप का यूज करते हैं, सेमी एरिड के लिए एस यूज करते हैं और एच यूज करते हैं यहाँ पे हॉट, यानी कोल्ड सेमी एरिड नहीं है, यहाँ पे हॉट है तो इसलिए एच यूज कर रहे हैं। डब्ल्यू का मतलब यहाँ पे विंटर ड्राई, तो यहाँ पे जो रेड शेड जोन है उसके क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन क्या हो जाएगा, बी डिजर्ट टाइप के क्लाइमेट, एस यहाँ पे सेमी एरिड, एच हॉट और डब्ल्यू विंटर ड्राई, ठीक है। और बाकी जो ट्रॉपिकल क्लाइमेट है वहाँ पे विंटर ड्राई रहता है यहाँ पे, इसलिए यहाँ पे ए डब्ल्यू यूज़ किया गया बाकी सदर्न इंडिया के क्लाइमेट के लिए। तो ये हमारा ट्रॉपिकल क्लाइमेट की फर्दर क्लासिफिकेशन हो गया सेकेंड स्टेप में। अब देखो दोस्तों यहाँ पे अब चलते हैं बी, यहाँ पे ड्राई क्लाइमेट वाले में। तो देखो वेस्टर्न, सबसे वेस्टर्न पार्ट जो होती है राजस्थान का, वो हमारा यहाँ पे हॉट डिजर्ट है। हॉट में भी तो इसके लिए क्या यूज़ करेंगे, कंप्लीटली हॉट डिजर्ट है तो डब्ल्यू यूज करेंगे। और उसके सराउंडिंग रीजन में यहाँ पे सेमी डिजर्ट है, इसलिए यहाँ पे बी तो हमारा मेन है ही वेरिएबल, उसके साथ सेमी एरिड के लिए एस यूज करते हैं, हॉट के लिए एच यूज करते हैं, डब्ल्यू विंटर ड्राई रहता है। तो यहाँ पे सबसे वेस्टर्न पार्ट वाले में बी डब्ल्यू एच डब्ल्यू और उसके सराउंडिंग रीजन में बी एस एच डब्ल्यू, ठीक है। तो ये हमारा, हमारा एरिड वाला जो क्लाइमेट है वो हमारा क्लासीफाई हो गया। फिर इसके अलावा आप देखो दोस्तों यहाँ पे सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट पाए जाते हैं। सब ट्रॉपिकल के लिए कोपेन ने यूज किया है कैपिटल सी, और कैपिटल सी यहाँ पे विंटर ड्राई होती है, एडवांसिंग मानसून में बारिश होती है, तो यहाँ पे डब्ल्यू यूज किया गया। और लेकिन यहाँ पे जी, जी का मतलब गंगेटिक प्लेन वाले जो क्लाइमेट है, गंगेटिक जो गंगा बेसिन है वो भी इन्फ्लुएंस करती है क्लाइमेट को, इसलिए यहाँ पे जी यूज किया था। सी डब्ल्यू जी हमारा कोपेन द्वारा ये नॉर्दर्न जो इंडियन प्लेन है और न, जो नॉर्थ ईस्ट की मोस्ट ऑफ पार्ट है उसको जनरलाइज कर दिया सी डब्ल्यू जी में, ठीक है। अब देख लेते हैं अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश और सिक्किम यहाँ पे दोस्तों कंटिनेंटल टाइप की क्लाइमेट पाई जाती है। यहाँ पे देखो ओशियन का इन्फ्लुएंस यहाँ पे बहुत ही कम होता है, इसलिए यहाँ पे विंटर बहुत ही हार्श होते हैं, बहुत ही ज़्यादा विंटर यहाँ पे पड़ता है, तो इसलिए यहाँ पे डी टाइप की क्लाइमेट है, कंटिनेंटल क्लाइमेट है। लेकिन यहाँ पे रेनफॉल होता है, ठीक है, थ्रू आउट ईयर थोड़ा थोड़ा रेनफॉल होता है, तो यहाँ पे नो ड्राई सीजन है, एफ यहाँ पे है, ठीक है। और यहाँ पे सी, सी का मतलब है हम लोग देखे थे कि जो वार्मेस्ट थ्री मंथ है वो हमारा क्या रहेगा, एवरेज जो थ्री मंथ का टेम्परेचर है वो दस डिग्री से ज़्यादा रहेगा, इसके लिए सी यूज करते हैं। तो यहाँ पे डी एफ सी यहाँ पे यूज कर रहे हैं अरुणाचल प्रदेश वाले क्लाइमेट का। अब देखो थ्रू आउट ईयर विंटर रहता है, यानी गर्मी में भी यहाँ पे विंटर रहता है, ठंडी में भी तो विंटर रहता ही है, तो उसको बोलते हैं यहाँ पे ई को, ई यहाँ पे आ, अल्फ़ाबेट में यूज करते हैं, जो जम्मू कश्मीर और यहाँ पे हिमाचल प्रदेश वाले एरिया, उत्तराखंड वाले एरिया, यहाँ पे ई टाइप की क्लाइमेट है। और ई में भी यहाँ पे टुंड्रा टाइप का क्लाइमेट उत्तराखंड वाले एरिया में पाया जाता है, उसके लिए यहाँ पे ई टी यूज़ किया गया, ठीक है। टी मतलब टुंड्रा टाइप क्लाइमेट, तो ई टी हमारा उत्तराखंड वाले एरिया हो गया। और इसके अलावा जम्मू कश्मीर की और लद्दाख के जो एरिया है उसके लिए ई, ठीक है। तो इस तरह से कोपेन ने आ, दो स्टेप में आप बोल सकते हो कि इंडियन की क्लाइमेट को क्लासीफाई किया और नाइन डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन में डिवाइड किया है। नाइन डिफरेंट क्लाइमेटिक रीजन, पहला देख लो यहाँ पे, पहला हमारा हो गया वेस्टर्न घाट वाला रीजन, दूसरा हो गया हमारा तमिलनाडु वाला रीजन, तीसरा हो गया यहाँ पे ए डब्ल्यू वाला रीजन, ठीक है। चौथा यहाँ पे सेमी एरिड वाले रीजन, तो ये चौथा यहाँ पे हो जाएगा, चौथा यहाँ पे हो जाएगा, चार हो गया। पांचवा हमारा कंप्लीट डिजर्ट डिजर्ट वाले रीजन, छठा सब ट्रॉपिकल गंगेटिक रीजन, सातवां हमारा ये हो जाएगा ई वाला रीजन, और आठवां हमारा हो जाएगा डी एफ सी यहाँ पे कंटिनेंटल टाइप का क्लाइमेट और E T tundra type climate. तो नाइन क्लाइमेटिक रीजन में आ, में डिवाइड किया गया है इंडिया को एज पर कोपेन की क्लासिफिकेशन। तेरह दोस्तों कोपेन के द्वारा क्लासिफाई किया गया, लेकिन देख लेते हैं लिमिटेशन क्या है और कोपेन की जो क्लाइमेटिक क्लासिफिकेशन है उसमें कुछ लिमिटेशन भी है। देखो यहाँ पे ओवर जनरलाइज किया गया है। ओवर जनरलाइज का मतलब है कि जो बहुत ज़्यादा बारीकी चीज़ें हैं उसको इग्नोर किया गया है। आप देख सकते हो यहाँ पे, आप इंडिया में ही देख सकते हो कि इंडिया में जो दोस्तों यहाँ पे भी ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पाया जाता है मेघालय वाले रीजन में, लेकिन कोपेन द्वारा इसको इग्नोर किया गया और इसको बता दिया गया कि सी डब्ल्यू जी टाइप की क्लाइमेट है, यानी कि गंगेटिक वाला जो रीजन है उसी को यहाँ पे जनरलाइज किया गया। यहाँ पे ए, यहाँ पे सी एम डब्ल्यू ऐसा नहीं बोला गया, यहाँ पे ए डब्ल्यू जी बोला गया। तो यहाँ पे देख सकते हो कि जो माइक्रो लेवल की जो बहुत ही बारीकी है उसको यहाँ पे इग्नोर किया है कोपेन के द्वारा, ठीक है। इसके अलावा देखो यहाँ पे एयर मासेस की जो मूवमेंट है दोस्तों, एयर मासेस की जो मूवमेंट है उसकी इग्नोर किया है। जैसे इंडिया में आप देखोगे नदर्न जो इंडिया है, नदर्न इंडिया में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के चलते वहाँ पे बारिश होती है, तो नदर्न जो इंडिया है वहाँ पे कम्प्लीटली ड्राई नहीं होता है, फिर भी कोपेन के द्वारा ड्राई वहाँ पे कंसीडर किया गया है, क्योंकि एयर मास की जो मूवमेंट है उसको कंसीडर नहीं किया गया है। एयर मास की मूवमेंट दोस्तों मॉडर्न जो क्लाइमेटोलॉजी है उसका कॉन्सेप्ट है, तो मॉडर्न जो क्लाइमेट की जो कॉन्सेप्ट है उसको कोपेन के द्वारा इग्नोर किया गया है, ये हमारा लिमिटेशन है। इसके अलावा दोस्तों विंड्स की स्पीड, डायरेक्शन ऑफ विंड्स और, और भी जो मॉडर्न जो क्लाइमेट के क्लासिफिकेशन सॉरी क्लाइमेटोलॉजी के जो कॉन्सेप्ट है उसको कोपेन द्वारा इग्नोर किया गया है। लेकिन डिस्पाइट ऑफ दिस जो इग्नोर किया गया उसके अलावा भी देखोगे दोस्तों तो कोपेन की जो क्लाइमेट की क्लासिफिकेशन है वो मोस्ट यहाँ पे एक्सेप्टेड क्लासिफिकेशन है बोथ इंडिया के रिस्पेक्ट में भी और वर्ल्ड के क्लाइमेट में भी। तो कोपेन के क्लाइमेट आप बोल सकते हो बहुत ही सिंप्लीफाई वे में प्रेजेंट किया गया है और बहुत ही ज़्यादा एक्सेप्टेड थ्योरी है कोपेन की क्लासिफिकेशन। तो ये रहा दोस्तों कोपेन की क्लासिफिकेशन इंडिया के क्लाइमेट में। तो इंडिया के नाइन क्लाइमेटिक रीजन में डिवाइड किया गया है एज पर कोपेन। इसको हम लोग अच्छे से यहाँ पे डिस्कस कर लिए। तो आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों। आई होप यहाँ पे जो हम लोग डिस्कस किए हैं आपको पसंद आए होंगे। यदि पसंद आए होंगे तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसा लगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। Thank you for watching. मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you.